दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दे ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है,
बीएसएनएल का अभिनंदन प्लान एक सौ इक्यावन रुपए में रिचार्ज से मिलेंगे यह फायदे। जी हां दोस्तों, बीएसएनएल अपने प्रीपेड ग्राहकों के लिए अभिनंदन एक सौ इक्यावन नाम से प्रीपेड रिचार्ज प्लान लेकर के आया है। बीएसएनएल का यह प्लान 24 दिनों के लिए है और इस प्लान से ग्राहकों को अनलिमिटेड कॉलिंग भी मिलेगी, हर दिन एक जीबी डेटा भी मिलेगा। हालांकि इस प्लान के नाम को लेकर के बीएसएनएल ने यह साफ नहीं किया है कि इसका नाम इंडियन एयरफोर्स के विंग कमांडर अभिनंदन के नाम पर है या नहीं। आपको बता दें कि बीएसएनएल का यह प्लान 24 दिनों के लिए है। यह प्लान के फायदे ग्राहकों को 24 दिनों के लिए ही मिलेगा, लेकिन इस प्लान की वैधता 180 दिनों के लिए होगी। एक सौ इक्यावन रुपए की प्रीपेड प्लान के साथ ही अनलिमिटेड लोकल, एसटीडी और रोमिंग कॉल की सुविधाएं भी मिलेगी। इस प्लान की खास बात यह है कि कॉलिंग बेनिफिट का लाभ दिल्ली और मुंबई सर्किट में भी मिलेगा। इसके अलावा प्रतिदिन एक जीबी डाटा, मतलब 24 दिनों में 24 जीबी डाटा आपको मिलेगा। इसके अलावा रोजाना 100 एसएमएस भी फिर मिलेगा। इसके लिए डिजिटल बीएसएनएल की वेबसाइट पर आप चेक कर सकते हैं।
जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, फेसबुक लाइव के दौरान बिल्ली बन गए पाकिस्तानी मंत्री, सोशल मीडिया पर उड़ा मजाक। जी हां दोस्तों, फेसबुक लाइव स्ट्रीमिंग करने के दौरान यूजर्स को कई सावधानियां बरतनी पड़ती है, खास करके जब आप किसी पब्लिक से अपनी कोई बात लाइव रख रहे होते हैं। तब पाकिस्तान के खैबर पख्तून प्रांत में एक मंत्री ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कुछ ऐसी ही लापरवाही कर दी जिसकी वजह से सोशल मीडिया पर उसका मजाक बन गया है। आपको बता दें कि खैबर पख्तूनख्वा प्रांत में सूचना मंत्री शौकत यूसुफ रजाई और उनके मंत्रियों ने संवाददाता सम्मेलन के दौरान फेसबुक लाइव में गलती से कैट फिल्टर लग जाने से बिल्ली जैसे नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान यूसुफ रजाई विधानसभा के हाल ही में लिए गए फैसले के बारे में बात कर रहे थे, लेकिन गलती से कैट फिल्टर लग जाने की वजह से इंटरनेट पर इन मंत्रियों की तस्वीर लोग ज्यादा देख रहे हैं, जो कि आप देख सकते हैं। ट्विटर पर यूजर्स ने यूसुफ रजाई के बारे में कहा है कि वह बिल्ली के कान और तस्वीर के साथ बहुत ही क्यूट लग रहे हैं।
जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, डॉक्टरों की हड़ताल के आगे झुकी ममता बनर्जी, मांग ली सभी से माफी। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल में चल रही डॉक्टरों की हड़ताल पर सीएम ममता बनर्जी ने डॉक्टरों की सभी मांगे मान ली है। शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा है कि हमने किसी को गिरफ्तार नहीं किया है और ना ही हम रम्मा लगाना जा रहे हैं। ममता बनर्जी ने कहा है कि जूनियर डॉक्टर काम पर लौटे, हमने उनके सभी मांगे मान ली है। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा है कि हड़ताली डॉक्टरों पर बलपूर्वक प्रयोग नहीं किया गया है, हमने किसी को गिरफ्तार नहीं किया है, हम कोई पुलिस कार्रवाई नहीं करेंगे, स्वास्थ्य सेवाएं इस तरीके से नहीं रह सकती हैं, मैं कोई कड़ी कार्रवाई नहीं करने जा रही हूं। जी हां दोस्तों, ममता बनर्जी ने कहा है कि डॉक्टरों की हड़ताल से काम पर लौटने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि हजारों लोग चिकित्सा उपचार की प्रतीक्षा कर रहे हैं।
ममता बनर्जी ने कहा है कि डॉक्टरों के साथ मारपीट की घटना को दुर्व्यवहार बताया है। राज्य सरकार जल्द से जल्द सामान्य चिकित्सा सेवाएं फिर से शुरू करने के लिए प्रतिबद्ध है। हमने लगातार एक समाधान पर पहुंचने की कोशिश की। ममता बनर्जी के मुताबिक उन्होंने अपने मंत्रियों और प्रिंसिपल सेक्रेटरी से शनिवार को हड़ताली डॉक्टरों के प्रतिमंडल से मिलने के लिए भेजा था, लेकिन पांच घंटे इंतजार किया, लेकिन वे नहीं आए। डॉक्टरों को संवैधानिक संस्था को सम्मान देना होगा। उन्होंने कहा है कि डॉक्टर बातचीत नहीं करने पर अड़े हुए हैं।
दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों
भारत को 2024 तक 5000 अरब डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का लक्ष्य चुनौतीपूर्ण है, लेकिन संभव है। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी का कहना है देश को 2024 तक 5000 अरब डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाना चुनौतीपूर्ण है, लेकिन निश्चित रूप से राज्यों के संयुक्त प्रयास से इसे हासिल किया जा सकता है। एक आधिकारिक बयान के अनुसार राष्ट्रपति भवन के सांस्कृतिक केंद्र में नीति आयोग गवर्नेंस काउंसिल की पांचवी बैठक को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि देश को 2024 तक 5000 अरब डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाना चुनौतीपूर्ण है, लेकिन इसमें राज्यों को मिलाकर के प्रयास करना होगा। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकारें नियंत्रण संबंध पर इसे ध्यान दें, क्योंकि लोगों की आय और रोजगार के अवसर बढ़ाने के निर्यात क्षेत्र की महत्वपूर्ण भूमिका है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि नवगठित जल शक्ति मंत्रालय जल प्रबंधन के विषय के लिए एक समन्वयित दृष्टिकोण अपनाने में मदद होगा। राज्यों को भी जल संरक्षण और प्रबंधन के क्षेत्र में अपने विभिन्न प्रयासों को समर्पित करना होगा। मोदी ने कहा है कि हम कार्य प्रदर्शन, पारदर्शिता और प्रतिपादन की विशेषता वाली शासन व्यवस्था की ओर आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने कहा है कि हम सबका विकास, सबका साथ, सबका विश्वास के मंत्र को पूरा करने में नीति आयोग की महत्वपूर्ण भूमिका है। इस बैठक में पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और तेलंगाना के मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव की छोड़कर के सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल के सभी वरिष्ठ केंद्रीय मंत्री भी हिस्सा लिए थे। आपको बता दें कि नीति आयोग की गवर्नेंस काउंसिल की पांचवी बैठक का मुख्य एजेंडा सूखे की स्थिति, कृषि क्षेत्र का संकट और नक्सल प्रभावित जिलों में सुरक्षा को लेकर के चिंता है। बैठक में गृह मंत्री amit shah, सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी मौजूद थे। आपको बता दें कि बैठक में एजेंडा में वर्षा जल संचयन, अक्षांशीय जिला कार्यक्रम, कृषि क्षेत्र में संरचनात्मक बदलाव के मुद्दे भी शामिल किए गए थे।
जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, खाड़ी में तेल टैंकरों पर हमले के लिए ट्रंप ने ईरान को ठहराया जिम्मेदार। जी हाँ दोस्तों, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने सामरिक महत्व की होर्मुज जल संधि के पास तेल टैंकरों पर हुए कथित हमले के लिए ईरान को जिम्मेदार ठहराया है। हालांकि उन्होंने उम्मीद जताई है कि अमेरिका के सैन्य बल प्रयास की धमकी से यह खाड़ी देश बातचीत के लिए तैयार हो जाएगा। ईरान के जल क्षेत्र से बाहर दो तेल टैंकरों से हुए विस्फोट में एक दिन बाद अंतर्राष्ट्रीय तेल बाजार में अफरा तफरी मच गई थी। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ट्रंप प्रशासन ईरान की दंडित करने और युद्ध के कगार पर पहुंचाने बतौर अमेरिका के खाड़ी क्षेत्र के सहयोगी देशों को भरोसे से रखने के लिए बीच में स्थिति के लिए फंस गया है। हालांकि उन्होंने कोई सबूत नहीं दिया है, लेकिन अमेरिकी सेना ने एक वीडियो में दावा किया है कि ईरान के रिवोल्यूशनरी गार्ड में टैंकरों को निशाना बनाकर के हुरजुम जल संधि के पास छिपाई गई एक बारूदी सुरंग को हटा लिया गया है। यह बारूदी सुरंग विस्फोट नहीं हुआ था। अमेरिका ने उत्तर कोरिया के साथ इसी तरीके के कूटनीति के लिए अपनाई थी। आपको बता दें कि ईरान ने इस विस्फोट से किसी संलिप्तता से इनकार कर दिया है और ट्रंप ने कहा है कि ईरान को बहुत कड़े शब्दों में कह दिया है कि हम उन्हें वार्ता के मेज पर वापस लाना चाहते हैं। गौरतलब है कि एक दिन पहले ही ट्रंप ने इसके लिए ठीक उल्टा विचार करते हुए ट्वीट करके कहा था कि ईरानी नेताओं से बातचीत के बारे में सोचना अभी बहुत ज्यादा जल्दीबाजी होगी, वे लोग तैयार नहीं हैं और ना ही हम तैयार हैं। जी हाँ दोस्तों, इसी तरीके के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप किस तरीके के न्यूज चाहते हैं। अपने राज्य और अपने जिला का नाम जरूर बताएं ताकि खबरें हम आप तक पहुंचा सके आपके जिला और राज्य के लिए।
जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, क्या वामपंथी विचारधारा से प्रभावित होकर के खुद को बदलेंगे राहुल गांधी? जी हाँ दोस्तों, कांग्रेस के किसी नेता या कार्यकर्ता से बात कीजिए तो वो सिर्फ राहुल गांधी को बतौर अध्यक्ष के रूप में देखना चाहता है। वो राहुल गांधी को ईमानदार, दिल का सच्चा और साफ व्यक्तित्व वाला भी मानता है। लेकिन वही नेता और कार्यकर्ता राहुल गांधी के अंदाज ए सियासत पर भी सवाल उठाते हैं। पर दिक्कत यह है कि राहुल गांधी से बोले कौन, नाम न छापने की शर्त पर तमाम कार्यकर्ताओं और नेताओं के बीच कई बार कहासुनी हो गई है, जिसमें से पड़ताल से पता चलता है कि वो काफी हद तक सही है, लेकिन राहुल के सलाहकार उसको सुधारने के बजाय सामान्य मानकर के उस पर शायद ध्यान देना जरूरी नहीं समझते हैं। आपको बता दें कि एक बार फिर से राहुल गांधी चुनावी हार के बाद विदेश में है। कुछ दिनों के लिए विदेश जाना गुनाह नहीं है, लेकिन उनको गुप्त क्यों रखा गया है, कब गए, कब आएंगे, कहां गए, वे सवाल उठता है, जिसमें से पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं को रोज रूबरू होना पड़ता है, लेकिन उसके बाद कोई भी जवाब नहीं देता है। बीच में पार्टी नेताओं को समझाने के बाद राहुल ने विदेश जाने पर ट्वीट करना भी शुरू कर दिया है, जिसको लेकर के सभी बहुत पॉजिटिव हैं। लेकिन चुनाव के बाद फिर क्यों चुपचाप विदेश दौरा किया है राहुल गांधी ने? आपको बता दें कि राहुल गांधी जब खुद को शिव भक्त, जनेऊधारी हिंदू ब्राह्मण बताया। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, राज्यसभा के छह सीटों के लिए पांच जुलाई को होगा उपचुनाव। बिहार की एक और गुजरात की दो सीटों के लिए होगा चुनाव। जी हां दोस्तों, भाजपा अध्यक्ष amit shah और केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद समेत छह राज्यसभा सदस्यों के हाल ही में लोकसभा चुनाव जीतने के कारण उच्च सदन की रिक्त हुई छह सीटों के लिए उपचुनाव पांच जुलाई को होगा। निर्वाचन आयोग ने यह कार्यक्रम जारी कर दिया है। उसके मुताबिक बिहार, उड़ीसा और गुजरात में रिक्त हुई छह सीटों पर उपचुनाव होगा। इसमें से बिहार से एक, गुजरात से दो और उड़ीसा से तीन सीटें रिक्त हुई। आपको बता दें कि बिहार से रविशंकर प्रसाद, गुजरात से amit shah और स्मृति ईरानी, उड़ीसा से बीजद के अच्युतानंद सामंत लोकसभा के सदस्य चुने गए हैं, जबकि उड़ीसा से ही राज्यसभा सदस्य प्रसाद केसरी देव के विधानसभा सदस्य चुने जाने तथा सौम्य रंजन पटनायक के इस्तीफे की वजह से ये सभी सीटें खाली हुई थी।
इस लोकसभा के उपचुनाव के लिए 18 जून को अधिसूचना जारी किए जाने के साथ ही निर्वाचन आयोग की औपचारिक शुरुआत हो जाएगी। उम्मीदवार के लिए नामांकन जो होगी वो 25 जून की होगी और 26 जून के पत्रों की जांच की जाएगी। नाम वापस की अंतिम तिथि 29 जून तक तय की गई है और 5 जुलाई को 9 बजे से लेकर के शाम 4 बजे तक मतदान होगा। मतदान के बाद यह मतगणना 5 बजे से होगी।